हांजी शुरू कर सकते हैं शाष्वत योग सभाव की पूरी टीम की तरफ से सभी शुटाओं को नज़ा की शुकाम नहीं सभी को नमशकार प्रणाम मेरे का भार्दवाज शाश्वत योग सभा में आप सभी शुरोताओं का दिल से स्वागत व्याभी नंदन करते हुआ जैसा कि हमें ग्यात है कि आज वीरवार साइं आठ से नो बजे हमारे सत्र होने जा रहा है और इस सत्र का विशे हैं भावसमादी भावसमादी को लेने के लिए हमारे पीछ हैं रमन सर आप रमन सर को जानते हैं लेकिन मैं उनके लिए दो पंक्तियां कहना चाहूंगे जल जाता है जो दिये की तरह कई जीवन रोशन कर जाता है कुछ इसी तरह से हर गुरु अपना फर्ज निवाता है गुरु शशक्त बनाता है अस्तित्व को बचाता है समांद रष्टी रखकर सबको स्वाबी मानी बनाता है जी हां ऐसी ही छवी हमारे योगाचारिय श्री इंद्र नरेड रमन जी की हैं आप गांधी भवन दिल्ली युनिवस्टी में योगा और्गेनाइजर हैं आपने योगी काचार विचार विहार चिकित्सब पदती वे भारतिय योगसिदान पुस्तुगों पर रिसर्च वर कमपिट किया है आपने शाश्वत योगसभा का निर्मान करके हमें और सभी शुरताओं को जोड़ कर इसमें उनको लाबानवित किया है इसके लिए आपका बहुत बहुत देन्यवाग इस सत्र में आपका स्वागत है हम सभी को ग्याते हैं कि सत्र की शुरुआत हमेशा की तरह भजन से होती है और भजन गाने का श्रे जिमला है मैं भी गांधी बवन की पुर्व चात्रा हूँ और अपने गावों में महिलाओं को योग सिखाती हूँ मेरा आप सभी योग प्रेमियों से अनुरोद हैं कि आप इस सेशन को टेंड करेंगे और आपको बड़ा ही आनन्द है अगर सर की आज्या हूँ तो मैं भजन सुनाओं बिल्कुल प्रागम करिए धन्यवाद सर हरिस्वास में हो सिमरन तेरा ऐसा बना दो प्रभू जीवन मेरा हरिस्वास में हो सिमरन तेरा एसा बना दो प्रभू जीवन मेरा तेरी पूजा करते करते वीते नर्तन मेरा हरिस्वास में हो सिमरन तेरा ऐसा बना दो प्रभू जीवन मेरा याद तेरी को सदा दिल में बसाओं आटों पेर दाता तेरे गुण गाओं करती रहूं सदा चिंतन तेरा ऐसा बना दो प्रभू जीवन मेरा ऐसा बना दो प्रभू जीवन मेरा क्वाहिशे ना जग की मुझे को सताएं चिंताना हर दिन नजदीक आए चिंताना हर दिन नजदीक आए आम तेरा ही सच्चा धन मेरा ऐसा बना दो प्रभू जीवन मेरा जग में रहूं पर जग से अलग रहूं तेरे सिवादा आताना किसी की मौताज रहूं जपती रहूं सदा सिमरन तेरा ऐसा बना दो प्रभू जीवन मेरा ऐसा बना दो प्रभू जीवन मेरा ऐसी तेरी पूजा में दासी को जाओं मैं ना रहूं दाता तु भी तु रह जाए मैं ना रहूं दाता तु भी तु रह जाए सर रेखा जी को नेटवर्क चला गया शांद रेखा बाभू को बहुत बहुत सुख का मिना बहुत ही शुंदर भजन के बोल थे बहुत ही शुंदर भाव था हर सांस सुम्रन हो प्रहू तेरा और आज के इस सत्र में जुरने के लिए सभी दिव्यात्माओं को मैं नमन खरता हूं और सास्वत योग सभा के सभी आधिकारियों को अचारियों को जिनके अथक महिनत और प्रयास से यहाँ सभा कारिरत हैं तो मैं सभी दिव्यात्माओं को नमन करता हूं और आज हम भाव समाधी करेंगे और भाव समाधी में थोरा साज बहुत डूबने की इक्षा हो रही है और कल से मेरा थोरा स्वास्ती ठीक नहीं है मुझे लग रहा था दिपाली को मैं बोल दूँ की अल्टरनेटिव आप रखिये क्योंकि कल से थोरा मुझे फीवर हो गया है काफी उनिवर्सिटी में भागदौर के कारण ब्यस्ता बढ़ गई थी तो थोरा से लग रहा है ठंड करशर हो गया है तो फिर मैंने अपने विचारों को बदला की हम अध्यात्मिक रूप से रुगन रहते हैं तो सारे काम करते हैं दोड़ते रहते हैं लेकिन हम थौरा सारी रिक रूप से अस्वस्त हो जाते हैं तो इस में एक क्लाatori हो कैसे छोड़ सकते हैं और दूसरी बात यह है कि थोरा मैं लोभी हूँ, आप लोगों का दर्शन करता हूँ, आप लोगों को देखता हूँ, आप लोगों को देखता हूँ, आप लोगों के सच्छे भाव को देखता हूँ, तो ऐसे लगता है कि उर्जा से भढ़ जाता हूँ, उर्जाबान को जात तो उन्ह एक बार आप सभी को नमन और भाव समाधी के लिए आगे बढ़ते हैं जो जुरे हैं यह साधना भी हम सवासन में लेट कर करेंगे तो जहां आप यह साधना करने जा रहे हैं उस जगह का जो इत्मास्फेर है जो महाल है वो बिना किसी इस्टर्वेंस का हो ऐसास में सिद्ध कर लीशिये तो आप के लिए यह माहौल यह सांती आपको साधना के गहराई में उतरने में आपकी मदद करेगी जब आप परिपक हो जाएंगे साधना के गहराईों में डूबने की आपको एक सहजी एक जब अनुवोती होने लगए अहसास होने लगता है यह जब यह लग जाती है तब तो कोई बाहर डिस्टर्विंस कोई अशर नहीं करती चाहें कितना भी धीर हो कितना भी कुछ भी हो आपको कोई फरक निपरता आप कि जो है सुरती हमेशा अपने प्रभू से उस परम्चेतना श्रजूरी रहती है और रेखा जी कह रही थी कि संसार में रहते हो हमें संसार का भानने रहे मैं आप से जुरा रहूं तो ये भाव समाधी साधना में भी ऐसा ही रियलाइजिसन होता है तो आप सभी से निविदन है कि जो साधना कर रहे हैं सुनेशित कर लिजिए कि आपका आस परोस बिलकुल सांथ हो और ये एक घंटे के दोरान कोई डिस्टर्बिंस ना हो परिवार के बीच में हैं थोड़ा सा साधानी बरत लीजिए और तयार हो जाएए पुनह एक बार आप सभी का हरदाय से स्वागत पहले सुफ पुर्बक ध्यान की स्थिति में ध्यान की अवस्था में बैच चाहिए नेरु दंड शिधा कर लीजिए आँखें सुफ पुर्बक बंद कर लीजिए और अपने सहज स्वरूप के प्रती सजग हो जाएगी अपने आपके प्रती पूर्ण सजग हो जाना है अवेर हो जाना है जागरत हो जाना है जो मोह नसा में आप सोय हुए हैं उससे जग जाना है अलर्ट हो जाना है और यह अलर्टनिस बाहिछ चीजों के लिए नहीं अपने आपके लिए अपने आपके प्रती अलर्टनिस बढ़ा लीजिए अब आप इस्वर के जेसे श्वरूप में आस्था रखते हैं विश्वास रखते हैं परमात्मा के उन देव्द्यष्वरूप का समरन करते हुए अपने आपको अपने इस जीवन को अपने परमेश्ट के देव्य जर्णों में समर्पित कर दिजिए पूर्ण समर्पन आपके समर्पन में कोई छालावा नहीं बना जाए सरवात्म समर्पन कर दीजिए आप इस्वर को समर्पित करने चार रहे हैं अपने आपको लेकिन हमारी नियती ऐसी हो गई कि हर समय हम छल पूर्ण व्यभार करते हैं तो आप सजग्ता पुर्वक ऐसा ही व्यभार उस परमात्मा के साथ आप मत कीशिए जिसने आपको इतना संदर शरीर दिया है इतना संदर जीवन दिया है जो हर स्वास प्रस्वास में आपके शरीर में जीवन सक्ति का संचार कर रहा है चेतना का संचार कर रहा है जो एक पल के लिए भी आपसे जुदा नहीं रहा है भले ही आपको लगता है कि आप बहुत दूर हैं ये आपकी अपनी अन्भूती है और भाव साधना के माध्यम से अध्यात्मिक साधना के माध्यम से हम यही रियलाइस करते हैं कि वह जो परमात्मा है वह जो परमचेतना है वह जो जगत नियंता है वह हर पल, हर स्वास, प्रस्वास में मेरे इस जीवन में जीवन सक्ति का संजार कर रहा है तो पूरे शमर्पित भाव से, भक्ती भाव से निश्चल हिरदय से अपने आप को अपने इस्ट के प्रती शमर्पित खरती चीए कोई छालावा सेस नहीं रहना चाहिए यह मेरा आप से करवध प्राधना है शमर्पन में कोई कमी नहीं होई चाहिए जब आप सरवात्म शमर्पन कर देते हैं आपके जीवन की सारी बागडूर इस्वर के हाथ में चला जाता है और जिसके जीवन का वागडूर साक्षाथ उस जगत नियंता के हाथ में हो उस रभू के हाथ में हो इस्वर के हाथ में हो जो जगत के पालनहार है सिस्टी करता है तो आपके जीवन हमेशा आनंद में टुपा रहता है आपकी मस्ती बनी रहती है आपकी सहर्ष्टा बनी रहती है ते भी आत्मन आपने अपने आपको पूर्शमरपन कर दिया और इस स्वर से प्रार्थना कीजिए कि है प्रमात्मा अगर कहीं भी मेरे भाव में कमी रहा तो आप मेरा माघदर्शन कीजिए और मेरे भाव को भी प्रगार कर दीजिए मेरे हिरदय को भी अपने प्रेम से भर दीजिए अपने भक्ती से भर दीजिए कि जब भी मैं आपके सामने शर नवा हो तो पूरे भक्ती भाव के साथ, पूरे शमर्पन के साथ उनता निश्चल हिरदय के साथ अगर ऐसा नहीं हो पा रहा है तो यह प्रमात्मा से आप प्राथन खिशिए कभी दाश्ची ने भी कहा था कभी मेरा मुझे में कचु नहीं जो कचु है सो तेरा तेरा तुझ को सौंपनी में क्या लागे है मेरा जब सब उन्हीं का है तो हमें सौंपनी में क्यों प्रपंच करना इस प्रपंच में इस छलावे में आपको नहीं आना है शरवात्म शमर्पन कर देना है देव्यात्मन आपने पूर्ण शमर्पन कर दिया अब आप अपने रदाई से अपने आत्मी कस्तर से तीन बार ओम ध्वनी करते हुए अपने आत्मी कुर्जा को जागरित कीची यह तीन ओम ध्वनी वह संखनाध है जो आपकी चेतना सुसुपता वस्था में परि हुई है उसे जागरित करने के लिए उसे आप सावधान कर रहे हैं उसे जगा रहे हैं उसे अलर्ट कर रहे हैं इस भाव से तेन बार ओम ध्वनी करते हुए अपने आध्यात्मिक शक्ति को जागरित कर दीची जसे अलर्ट कर रहे हैं ओर्ट कर रहे हैं खर रहे हैं उसे जाए। लूम् लूम् इव्याद मन् आपने पूर्ण शमर्पित करते हुए अपने अध्यात्मिक शक्तियों को जागृत कर लिया है देविया अध्मन अब आप अपने संकल्प को दुहरा लिशिए जिस भाव से जिस उद्देश के लिए आप यह भाव समाधी साथना करने जा रहे हो अपने उस उद्देश को दुहरा लिशिए अथवा आपके जीवन का जो मूल धे है जिस धे के कारण आपने यह सरीर प्राप्त किया है यह जीवन आपको मिला है अपने उस परम धे को अपने परम संकल्प को दुहरा लिशिए आपके द्वार लिया गया संकल्प आपके हित में राश्ट के हित में और स्रिस्टी के समस्त प्राणियों के हित में लिया गया है ऐशा मैं आप से अपेख्षा रखता हूँ देब्यात्मन आपने शंकल्प दुहरा लिया अब आप सवासन की अवस्था में लेट जाईए अपने शरीर को सहज समाधी की अवस्था में रख दीछे दोनों पैरों को फैला दीछे दोनों तलहतियों को जंगे के सीध में रखते हुए आसमान की और खुला छोड़ दीछे पैर से लेकर शिर तक अपने पूरे शरीर का निरिक्षन कीछे अपने आत्मिक दृस्टी से अपने अंतहर दृस्टी से इस शरीर के जर्रे जर्रे पर अपने अध्यात्मिक दृस्टी ले चाहिए और शरीर के किसी भी अस्तर पर उर्जा का खमी है कोई रोग है कोई दिकार है तो उसे अपने आत्मिक सक्टियों से अपने आत्मिक उरजा से अपने संकल्म सक्टी से उरजावान कर दीजिए आप में अनंद सक्टि है आप उसी अनंद सक्था के मोलखारण है उसी अनंत सत्ता के अंस है अपने पूरे इस भातिक शरीर को अपने अध्यात्मिक शक्तियों से अस्पंदित कर देजिए अपनी चेपना का अपनी उर्जा का बोचार कर देजिए इस पूरे शरीर में और ऐसा अन्भूती कीजिए जैसे ही यह भाव मैं कर रहा हूँ यह संकल्प मैं कर रहा हूँ मेरे संकल्प के साथ ही मेरी अध्यात्मिक शक्तियां मेरी आत्मिक शक्तियां इश्वरी सक्तियां मेरे सरीर के रग रग में प्रवेश करता जा रहा है और मेरे सरीर के जर्रे जर्रे को आत्मिक शेत्ना से दिव्याध्यात्मिक शक्तियों से भर दिया है उर्जावान कर दिया है दिव्यात्मन अभी आप भाव समाधी साधना करने चा रहे हैं भाव समाधी साधना एक अलावकिक साधना है जिसे अपने आत्म श्वरूप की प्राप्ति के लिए अपने हिरदाय में अपने परम प्रभू को अनभूत करने के लिए करते हैं आपका शरीर धरती मा की गोद में एक सब के समान पड़ा हुआ है आपके शरीर के जर्वे जर्वे को प्रत्वे के गुरत्वा कर्षन अपनी और खीचता जा रहा है आप अनभक्र रहे है जब आप धरती मा को पूरता समर्पित भाव से भक्ति भाव से इस सरीर को श्रौप देते हैं तो मा अपने आचल से जिस प्रकार बच्छे को सहलाती हैं उर्जावान करती है उसी तरह से धरती मा आपके सरीर के समस्त विकारों को अपनी और खीच लेती है और ठीक ऐसा ही एहसास आपको हो रहा है आपके सरीर के जर्रे जर्रे में जो कहीं कुछ विकार था समस्त विकारों को धरती मा ने अपने में खीच लिया है और आपको विकार मुक्द कर दिया है दिब्य कर दिया है चैतन्य कर दिया है उर्जावान कर दिया है जीवंत कर दिया है धरती मा ने आपकी छेतना को आपके आत्मिक अस्तर पर स्थिर कर दिया है अब मैं आपके शरीर के कुछ खास हिस्सों के बारे में चर्चा करने जा रहा हूँ आप अपनी छेतना को वहाँ ले चाएंगे और अपने भाव जगत में ठीक वैसा ही अनुभव करते चलेंगे आपका दाहिना पैर दाहिने पैर कांग उठा उंगलियां तलवा, घुटना, जांग, पूरा-पूरा दाहिना पैर शान्त है, सितिल है, भारी है, बहुत भारी हो गया है इससे आप हिला डुला नहीं सकते, आप अनुभग कर रहे हैं आपका बाया पैर बाया पैर कांग उठा, उंगलियां, तलवा, घुटना, जांग, पूरा-पूरा बाया पैर शान्त है, सितिल है, भारी है, बहुत भारी हो गया है आप अनुभग कर रहे हैं आपका दाहिना हाथ दाहिने हाथ का अंग उठा, उंगलियां, तलहधी, कलाई, बाजू, पूरा-पूरा दाहिना हाथ, शान्त है, सितिल है, भारी है, बहुत भारी हो गया है इसे भी आप हिलाडूला नहीं सकते बिलकुल जर्वत हो गया है आपका बाया हाथ, बाया हाथ का गूठा, उंगलियां, तलहधी, कलाई, बाजू, पूरा-पूरा, बाया हाथ शान्त है, सितिल है, भारी है, बहुत भारी हो गया है जिसे आप अनफव कर रहे हैं आपके शरीर का मध्य हिसा पेट, पेट, छाती, मेरुदंट, आपका हिप आपके शरीर के मध्य हिसा का आंत्रिक और शमस्त वाहिय अंग शान्त है, सितिल है, भारी है ऐसा ही अनफूती करेंगे, अनफव करेंगे आपके कंदी से उपर का छेत्र, आपका गला, आपका छेहरा, आपका ललाट, आपके दोनों नित्र, आपके गाल, आपके होट, आपके दोनों कान, आपके नासिका, नासिका के दोनों छिद्र, आपका मुँख, आपका जीफ, आपका दांत, आपका तालू, आपका जब्रा, आपका मस्तिक्स, आपके मस्तिक्स के इंटर्नल ओर्गन्स, आपका वाहिय मस्तिक्स, आपका सिर, आपके सिर के बाल, शांत है, सिथिल है, भारी है, बहुत भारी हो गया है, पैर से लेकर शिर तक, आपके शरीर का जर्रा जर्रा, निस्क्रिय हो गया है, छेतना सुन्य हो गया है, जर्र समाधे ले लिया है, समाधिस्थ हो गया है, कोई आंत्रिक और वाहि मुवमिन्ट, आपके इस भातिक शरीर में नहीं है, भातिक शरीर के अस्तर पर आप पिल्कुल शिथिल हो गये हैं, भातिक शरीर के अस्तर पर सारे शरीर की कार प्रणालियां विराम में चली गई हैं, और आप आत्मी का स्तर से जागरत हो गये हैं, आत्मा के स्तर पर आप सचेत हो चुके हैं, अलर्ट हो चुके हैं, सजक हो चुके हैं, सचेतन हो चुके हैं, चैतन्य हो चुके हैं, और यहां आपको एहसास हो रहा है शरीर के भातिक अस्तर पर इस भातिक शरीर से जितनी भी connectivity थी जितनी भी शरीर के शाथ relations थे संबन्ध थे चाहे बारीक अस्तर पर जो social relations होते है या इस प्रकर्टी के शाथ relations होता है भाव के अस्तर पर जो आपके शंबन्ध होते है विचारों के अस्तर पर जो आपका संबन्ध होता है या समस्त बंधनों से आपका शरीर मुक्थ हो गया है अब कोई relations नहीं है इस भावतिक शरीर और इस प्रकर्टी के शाथ आपके जो अपनों है जो अपने है जो भावार के लोग है मित्र है इस्त है कोई शंबन्ध नहीं है भावतिक शरीर के अस्तर पर लेकिन आप चेतना के अस्तर पर आत्मिक अस्तर पर जग चुके हैं जागरत हो चुके हैं और एक universal connectivity के तरफ बठ रहे हैं हर पेर पसू पक्षी जीव प्रानियों से आपका ट्रगार शंबन्ध यह अनादी काल से आपका है उसे आप realize कर रहे हैं उपना आपको अनभूती हो रही है यह सास हो रहा है इससा टूट शंबन्ध का इसलिए मैं प्राय कहा करता हूं कि योग इन्वर्सल कनेक्टिविटी का विझ्यान है जो आपको हर इस काइनात के जर्रे जर्रे से आत्मी का स्तर पर जोड़ देता है कनेक्ट कर देता है और यहाँ सहजी आपको इहसास होने लगता है यही तो योग है इसी जुराव के लिए तो आप साधना कर रहे हैं और प्रमात्मा भी इस काइनात के जर्रे जर्रे में ब्याप्त है यह भी आपको इहसास हो जाता है जब आप आत्मिक अस्तर पर हर जर्र चेतन जगत से जुर जाते हैं चेतना के अस्तर पर चैतनिता के साथ जुर जाते हैं यही योग का परम लक्ष है योग जर्ष अमाधी में जाने की विद्या नहीं है योग समाज से अलग होने की विद्या नहीं है योग तो चेतना के अस्तर पर जर्रे जर्रे से इस काइनात के कन-कन से जुरने का विज्ञान है और उसी एहसास जो हम अनंत काल से हमें यह एहसास होता रहा है लेकिन अज्ञानता बस इस दिव्य ज्ञान से हम भटक गए इस दिव्य एहसास के भीतर इस सांसारिक्ता का आबरन आ गया था सांसारिक आबरन इसे ढख लिया था और भाव समाधी साधना में इसी आवरन को हम खटाने वाया है और अपनी सहज चैतन्य की अवस्था में लोटना चाहते हैं उस चैतन्य सहजता में उस सास्वत आनंद की अवस्था में उस चैतना के अस्थर में लोटना चाहते हैं जो हमें समस्थ जग का समस्थ जर्रे जर्रे का एहसास अपने अस्तित्य के रूप में कड़ाता है जब यह हमें यह आवरन हमारे उपर से हट जाती है जो हमारे चैतना को ढखी हुई है उसके बाद यह समस्थ काइनाथ ही आपको अपना ही शरूप दिखाए देने लगता है यही एहसास अभियाब कर रहे है और इस एहसास को और जागरत करने के लिए मैं आपको एक दिखाने ले चल रहा हूँ दिव्यात्मन आप स्वयम चैतन्य घन शत चित आनन्द शुरूप आत्मा है आप सचिदानन्द शुरूप है सत चित आनन्द शुरूप है आपका शुरूप उस सत चित आनन्द से प्रिधक नहीं है वही शुरूप आपका है जो उस पूर्ण ब्रम्ह प्रमात्मा का है परमशेथना का है जो उस अभिनासी शुर का है वो स्रिष्टी करता का है दिव्यात्मन अब इस शरीर को यहीं छोड़ दीशिए और इस शरीर से बाहर निकलने का प्रयास कीशिए शरीर के भौती कस्तर पर कोई मुहमिन्ट नहीं होगा यह ऐसे ही सब की अवस्था में परा रहेगा लेकिन यह चेपना जो इस शरीर में निवास करता है चेपना के रूप में जो आप इस शरीर में चैतन जात्मा के रूप में जो इस शरीर में आप निवास कर रहे हैं उस चेपना को अपने उस मोल शुरो को इस सरीर से बाहर निकान दीचिए इस सरीर से मुक्त कर दीचिए अपने आपको जीवात्मा से श्वतंत्र मुक्त आत्मा के श्वरूप में प्रतिश्चित हो जाईए इस जीव का सम्मंद इस जीव के साथ जो आपका समंद कुछ देर के लिए हुआ है कुछ काल के लिए हुआ है उसका विछेत कर दीजी इस जीव के शरीर से अपने आपको मुक्त कर लीजी और सहाज आत्मिक शुरूप में अपने आपको ले आईए देविया अत्मन आप शरीर से बाहर निकल चुके हैं एक छेतना के लाओ के रूप में आपका स्थिफ अपने आपका एहसास आप कर रहे ही उठिए मेरे सास, चलिए मैं एक दिभ्य दिश दिखाने ले चल रहा हूं, जिससे आपको अपने इस विरावट श्वरूब का, अपने उस चैतन्य श्वरूब का, अपने उस सत्चित आनन्द श्वरूप का एहसास और प्रगाट हो जाएगी उठी उपर दिव्यात्मन आप अपने इस शरीर से मुक्त होकर फ्रतंत्र आत्मा के रूप में मेरे साथ इस शरीर से प्रिथक होकर दिल्ली महाप्रदेश के उपर से गुजर रहे दे आपका भौतिक शरीर तो नहीं है आपका चेतना का शरीर है ज्यान शरीर है प्रान शरीर है यह शुक्षम शरीर है जिसमें भौतिक शरीर नहीं है लेकिन उस भौतिक शरीर से बहुत उर्जावान है बहुत सक्षम है उस शरीर में हम उर नहीं सकते स्वतंत्र गमन नहीं कर सकते लेकिन इस आत्मिक शुरूप में इस चेपना के शरीर से हम कहीं भी गमन कर सकते हैं आप दिल्ली महाप्रदेश के ओपर शे गुजर रहे हैं दूर दूर तक फैला दिल्ली महानगर, छंठ का मौशन, प्रकास में ढखा हुआ यह पूरा सहर महानगर दिखाए दे रहा है, धुन्द भी गहरी है, यह भी आप देख रहे हैं चलिए, अभी हम लद्दाक के छेत्र के तरफ चलेंगे यह विश्वर शिम की प्रेवना हो रही है, हम लद्दाक के छेत्र में आपको ले चलें लद्दाक के पहारियों में ले चलें आपको उस लद्दाक के छेते में कुछ दिब शक्ती पीठ है, शक्ती क्यंद्र है जह हम जाना चाहते हैं और आपको अपने उस चैतन्य शुरूप का उस विराण शुरूप का हैसास कराना चाहते हैं देवियात्मन शंपूर्ण भारत वर्स आपको यहां से दिखाई दे रहा है जम्मू कस्मेर का छेत्र और रिशी के अंतरगत लद्दाक का प्रांथ आपको दिखाई दे रहा है यह पहारी छेत्र है और अतधिक ठंड है यहां पर मैनस चालिस बचास टिकरी के आसपास का टंप्रेचर इस पहारी छेत्र का अभी वर्तमान समय में है लेकिन आप सुक्षम शरीर में है यह ठंड है यह शर्दी यह गर्मी यह प्रकृती आपके शरीर को प्रभावित नहीं कर शकता है प्रकृती के बंधन शे मुक्त हो चुके हैं सुधचेत्ना के अवस्था में आफ भीचरन कर रहे हैं चैतन्य शरूप के साथ आप विचरन कर रहे हैं, जो पूर्णतर श्वतंतर है, कहीं भी आजा सकता है, लदाख का छेत्र, और अभी चीन और भारत के बीच सीमा विबाद चल रहा है, आप देख रहे हैं, पूरा पहारी छेत्र, और दोनों तरफशे, भारती सैनिक और चीन के सैनिकों का बंकर आपको दिखाई दे रहा है, टेंट आपको दिखाई दे रहा है, गस्त करते हुए इस ठंध, जो बर्फ से ढखा है इस बर्फ में ये हमारे शैनिक और चीन के सैनिक दोनों गस्त कर रहे हैं यहां की स्थिति ठीक नहीं है दिवियात्मन जब चेतना के अस्तर पर हम देखते हैं तो यह भी मुझे अपना ही अस्तित्त का ही साथ दिख रहा है जो भारती शैनिक है गस्त लगा रहे हैं वह भी अपना हमारे ही अस्तित्त का हिस्सा दिख रहा है यह पॉलिटिकल इशू है राजरितिक इशू है समस्याएं है महत्वा कांछाओं दो देश के बीच महत्वा कांछाओं की लराई है लेकिन जब हम चेतना के अस्तर पर देखते हैं तो यह सब हमें अपनों ही दिखाए देता है दिव्यात्मन दो देश के सासना ध्यक्षों के बीच महत्वा क्षा कांछा के कानद अनिक माओं के बेटे और बहनों के भाई यहाँ पर अपनी जान की कुरवानी दे रहें बहाँ श्रीव से ब्रार्थना कीजिए कि इन्हें एहसास हो और यह समस्या जितना जल्द हो सुल्चे एक राष्ट के आप नागडिक है और एक आप उस सास्वत अनादी सत्ता के भी अन्स है तो छेतना के स्तर पर यह सब आपका ही हिस्सा है आपके ही शुरूब का विस्तार है तो यहाँ विवात जल्द से जल्द सुल्जे और सभी लोग अपने घर को लोटे दोनों तरफ सांती और अमन का भाईचारा का महौल हो इसके लिए आप अपनी आत्मा के स्तर से प्रार्थन कीजिए उस परम सिव से प्रेर कीजिए उस परम सत्ता से प्रार्थन कीजिए आपके प्रार्थना का बहुत प्राभाव होगा बहुत ही साकरत्मक प्राभाव होगा यहीं से इस वर से प्रार्थना हम करें कि तुरंत अमन शान्ती दोने तरफ हो और चारो तरफ शान्ती हो अब इस विबाद में हमें जैदे और नहीं उलचनग आगे बढ़िए सामने एक आपको चोटी दिखाए दे रहा है चो बिलकुल बर्व से ढका हुआ है कुछ बरे-बरे पीपल के विक्ष बहुत ही विशाल विक्ष दिखाए दे रहे हैं यहाँ आईए नीचे हम उतरते हैं अस्मान से यहाँ एक गुफा है यहाँ पर बौध सक्ति केंद्र हैं, शक्ति तीठ हैं वो शक्ति बीट मैं आपको ले जाना चाहते हैं यहाँ के देव्य अध्यात्मिक उर्जा का आपको हिसास कराना चाहते हैं इसलिए आज हमने भगवान शिव की प्रेरना से, महेश्वर की प्रेरना से आपको यहाँ इस लद्दाख के पहारी छित्र में आपको लाए हैं हम लोग नीचे उतर चुके हैं एक गुफा आपको दिखाएड़े रहा है आये मेरे पीछे-पीछे मैं कई बार अपने गुरु के साथ इस छेत्र का दौरा कर चुका हूँ आपको डरना नहीं है, भैबीत नहीं होना है सभी लोग मेरे शाथ रहेंगे आईए इस गुफा में प्रवेश करिए पीछे-पीछे आना है कोई एक दूसरे को टच नहीं करेगा अपने श्वतंद्र शत्ता को आपको बनाए रखना है नहीं तो आप इस छेत्ना के स्तर से नीचे गिल सकते भीतर और ऐसे लग रहा है किसी दिव्य शक्ति का यहां पर देख रहे हैं कुछ बहुत साधक, बहुत भिक्छुक इस कंद्रा में शाधना में ध्यान शाधना में तब साधना में लीन है उनकी अपनी इश्वर की प्रार्थना करने की पधती है हर व्यक्ति का, हर धर्म का अपने ही शाध से प्रार्थन पधती उपार्षन पधती होता है उसी तरह से यहां भी आपको दिखाए रहा है बहुत ही different इनके चारों तरफ ध्वनिया जल रही है कुछ प्रकास जल रहे है कुछ दिये की तरह प्रकास जल रहा है अभी अपने ध्यान शात्ना में लीन है अपने शात्ना में लीन है इस गुफा का जो उर्जास्तर है बहुत ही दिव्य है दिव्यात्मन कुछ देर के लिए यहां पर आप भी ध्यान यवस्था में बैठिये किसी को डिस्टर्ब नहीं करना है अराम से बैठ जाए और यहां के इस दिव्य उर्जा का हैसास कीजिए अध्यात्मिक्षक्ति का हैसास कीजिए और इस चराचर जगत में ब्यात उस अखंड सत्ता का जिसका आप भी अस्तित्व है उसका हैसास कीजिए उस परमेश्वर का हैसास कीजिए उस परमेश्वर का अपने भीतर ही हैसास कीजिए उस इश्वर्य शक्ति का हैसास अपने भीतर कीजिए और बाहर भी उस दिव्यस सत्ता के जो उपस्थिती है उनका विश्तार है उनको इहसास कीशिये पुर्णता सांत रहते हुए उस परमसत्ता का हैसास करना है और उस परमसत्ता के साथ अपने सास्वत जुराव का हैसास करना है उस परमसत्ता के रुपने अपने ही विश्तार का हैसास करना है और उसी विश्तार को अपने इस विराट श्वरूप का एहसास करने के लिए इस त्रिस्टी के कनकन में अपनी अखन चेतना जो आपकी व्याप्त है उसका एहसास करने के लिए आप यहां आए हैं और ऐसा ही आप एहसास कर रहे हैं अन्भूती कर रहे हैं देवियात्मन जैदे देर तक हम इस सवस्था में नहीं रह सकते हैं आपने अपना भौतीक शरीर दिल्ली बहा नगर में स्थित और भारत के जिस्मी प्रांत में आप रह रहे हैं जहां आप अपने शरीर को छोड़ कर आए हैं चलिए पुनह लाटिए कोई यहां नहीं रहेगा पुनह इस छेत्र में ब्याबत अध्यात्मिक सकतियों को नमन किसे भगवान स्थिम को नमन कीचिये जिनकी विशेष क्रिपा से प्रेरन से मैं आज आपको यहां लाया हूँ यह चैतन यात्रा हमने सहाज और शुगम रूप से पोड़न किया प्रे इस लद्दाख के छेत्र को प्रणाम कीचिये और लाटिये दिल्ली महाप्रदेश की ओर अपने इस स्थान पर जहां आपने अपना इस भौट के श्रीर को छोड़ कराए हैं आपके श्रीर के साथ बहुत सारे संबन्ध जुरे हुए हैं उदेश जुरे हुए हैं आपके जीबन में श्रीर का बराभात है आप अपने अपने उस छित्र लाट चुके हैं जहां आपका शरीर रखा हुआ है धर्तिमा को जिस अवस्था में आपने अपना शरीर सौफ चुका था सौफ कराए थे ऐसा ही आपका शरीर बरा हुआ है अपने शरीर में अप प्रवेश कर जाए और अपने शरीर के जर्रे जर्रों को पुनह चैतन्य कर देशे धर्तिमा आप यह शरीर नहीं है इस शरीर में निवास करने वाले चैतन्य शक्ति है अपने उस चैतन्य शक्ति को अपने उस दिव्य चेतना को पुनाई शरीर में प्रशारित कर दीचिए शरीर में प्रवाहित कर दीचिए और शरीर के जर्रे जर्रे को उर्जावान कर दीचिए आपके शरीर का जर्रा जर्रा उर्जावान हो चुका है शैतन्य हो चुका है जीवन्त हो चुका है और जावान हो चुका है दिवनादमन अब लंबी गहरी श्वास लेंगे और लंबी गहरी श्वास चोरेंगे लंबी गहरी श्वास लेना है और लंबी गहरी श्वास चोरना है और इसी के साथ अपने इस सरीर के जर्रे जर्रे में अपने अस्तित्त का है सास करना है अपने जीवन सक्ति का है सास करना है चैतनिता का है सास करना है देख्यात्मन अब मैं ओमध्वनी करने जा रहा हूँ आप मेरे ओमध्वनी के साथ अपने प्रानधारा को जोरेंगे और सरीर में महाप्रान का संचार करेंगे अपने शरीर के जर्रे जर्रे में परमचेतना का हिसास करेंगे, जीवन सक्ती का हिसास करेंगे अपने शरीर में अंग्राई नहीं लेंगे, पादबरिया राम से उचकर बैश सराइगे, पादबरिया राम से उचकर बैश सराइगे, ध्यान के किसी व्यासन में उठकर बैश सराइगे, आखे बंधी रखेंगे, अपने सहस्ता को बरकरार रखेंगे, अब आप अपने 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 आपको अन्म्यूट कर शकते हैं, और तीन बार एक शर में लंबी गहरी, स्वास के साथ, ओम ध्वनी करते हुए, अपने धी पर उसी उन्हार इंसास करेंगे, करफली कुद़ करेंगे, इससां सकते हैं, अपने ऐसे स्वाईपण, स्वाईप dice सकते हैं, अपने अपने यहें फ्ले कि रखेंगे, अपने अपने, इसक्सा जपने गदानीन अवेंगे, इससे सच्बशकानीस और भोम्वें और पकते हैं? हैंब को झाल झाल सब्सक्राइब से बोहिं से बोहिं और भाल थे घ्जशर प्रफ्त से बोहिं से बोहिं से बोहिं वो कि तुदुद०्ट थो कि अधु कि तुदु हूझ घटाब पुदु कि तुदु पुदु कि तुदु कि उदु आदुनरुं बिल्से घदुदु हे तारो से तारो में अम्ना वास जिस अत्मा हे जंदा वे सूरज में आ लोक जिस अत्मा हे जंदा वे सूरज में आ लोक जिस अत्मा वे ही आत्मा से तानंद में हूं वे ही आत्मा से तानंद में हूं वे ही आत्मा वे वे सूरज में आत्मा वे हैं आत्मा थो तानंद में कम लोक जिस अत्मा शिवो हम किवो हम विषेशा स्रकाटे ना अगनी जनावे प्रिष्टेश्ट प्रिकाटे नागनी जलाए तावे नापनी नापनी जलाए तावे वी प्रिकातर प्रिकाटे नापनी जलाए प्राम आत्माहूं परम आत्माहूं प्राम आत्माहूं परम आत्माहूं वही ज्यान अर्जम को हरी ने सुनाया वही ज्यान अर्जम को हरी ने सुनाया वही आत्म सर्चे दानम वही ज्यान अर्जम को हरी ने सुनाया Sivoham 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 Amr atnamhe maran sila kaya अमर आत्मा है मर शीलकाया सभी प्राणियों के जो भी तर समाया सभी प्राणियों के जो भी तर समाया सभी आत्मा सचीदानंध में हुँ वही आत्मा का चिला अंदल मैं हूँ समय आत्मा हूँ करम आत्मा हूँ अजर आत्मा हूँ करम आत्मा हूँ शर आत्मा हु स्वी आत्मा हूँ स्वी आत्मा हूँ हरियो महरियों हरियो महरियों अरियों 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 ताँट्साः कुछ चन के लिए पूर्ण तह सांथ हुजाएंगे अपने शरीर के रग रग में दिप्या शांती का अनुफुती करके